इसमें mapmyindia है। ये स्टॉक पिछले पूरे हफ्ते काफी जोश में था, 23% से ज्यादा के रिटर्न्स इसने कमाए। एक कारण ये था कि गोल्डमैन सैक्स ने शेयर पर 2300 का टारगेट दिया, उसके बाद तगड़ा मोमेंटम, स्टॉक आज फिलहाल 2437 के आसपास ट्रेड कर रहा है। आज की ताज़ा खबर यह है कि कंपनी ने ClarityX नाम से एक सब्सिडरी का गठन किया है और यहाँ पर एआई रिलेटेड काम कंपनी करती हुई दिखाई देगी। हमारे साथ कंपनी के को-फाउंडर और CMD Rakesh Verma जुड़ गए। वर्मा जी, स्वागत है आपका CNBC आवाज पर। मैं सबसे पहले ये ClarityX पर आपसे बातचीत करना चाहूंगी। क्या इरादा है कंपनी का, किस तरह के प्रोडक्ट्स इस समय आप डेवलप करने की पहल करने वाले हैं इसके जरिए?
सबसे पहले तो धन्यवाद आपको आपके साथ जुड़ने के लिए। लेकिन पहला एक करेक्शन कर दूं, ClarityX mapmyindia का सब्सिडियरी नहीं है। ClarityX एक इंडिपेंडेंट कंपनी है जो मैंने along with two other co founders के साथ स्टार्ट किया है।
ओके
ClarityX और mapmyindia के बीच में बहुत ही स्ट्रॉन्ग पार्टनरशिप है।
ओके,
यही इसकी खासियत है, जिसके चलते ClarityX जो basically AI driven data analytics business में आई है और MapmyIndia has been in the past rather बीसों साल से इन्वॉल्व रही है डेटा एनालिटिक्स में, लेकिन ClarityX इसलिए अलग से किया गया है कंपनी जिससे कि ये बड़ा अच्छे से फोकस्ड रहे on the business data analytics area में, जो और आज की जो टेक्नोलॉजी है AI, वो उसको लेते हुए मैं कहता हूं कि HI भी एक बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है, human intelligence, which is nothing but consulting.
Ji,
So it's a data analytics AI driven with a consulting services.
Okay. तो mapmyindia के लिए ClarityX कितना काम कर रही है, किस तरह के प्रोजेक्ट्स पर आप लोग काम कर रहे हैं?
See, MapmyIndia as a geospatial map data product and platform company with deep tech है। अब इसके साथ जो काम हो रहा है, mapmyindia अपना ऑफरिंग्स और ज्यादा बढ़ा रहा है। लास्ट 3 महीने में जब से ये कंपनी फॉर्म हुई है तो एक बहुत स्ट्रॉन्ग, जिसको कहते हैं AI का फोकस हो गया है इस कंपनी के अंदर और कंसल्टिंग सर्विसेज दे पा रही है। तो mapmyindia का बिजनेस इसी के चलते बहुत कुछ ग्रो करना शुरू कर दिया है।
प्राइमरीली एंटरप्राइज ऑफरिंग्स रहेंगी, राइट राकेश जी, कि आपका कोई एंटरप्राइज क्लाइंट कुछ स्पेसिफिक मांग चाहता है अपने यूज केस एप्लीकेशन में, वो ClarityX deliver करके देगा वो ClarityX के जरिए डिलीवर करेगा MapmyIndia, if I am understanding this right.
Absolutely, आप बिल्कुल अब सही बता दी।
ओके, अच्छा सर, आपका स्टॉक पिछले हफ्ते काफी जोश में था, आपने भी नोटिस किया होगा, 2 दिन सर्किट्स लगे हैं क्योंकि गोल्डमैन सैक्स ने कहा है कि आपका आउटलुक बहुत ही मजबूत है। अब गोल्डमैन सैक्स कह रहा है कि आसानी से आप लोग 28% CAGR growth हासिल करेंगे। इनफैक्ट उनके मार्जिन आउटलुक पर मैं पहले आपकी राय चाहूंगी, क्योंकि वो कॉन्फिडेंटली कह रहे हैं कि कंपनी 38 से 40% की रेंज में मार्जिन एंजॉय करती दिखाई देगी। ये अगर मुझे एक अंदाजा दे सके, ये कब तक हासिल होगा और क्या ड्राइव करने वाला है इस पर्टिकुलर मार्जिन ग्रोथ को?
अगर आप पिछले 3 साल का देख लें तो हमारा मार्जिन 40% प्लस रहा है। I mean EBITDA की बात मैं कर रहा हूँ, 3 साल से रहा है।
ji.
तो हमने लास्ट इन्वेस्टर मीटिंग एक साल पहले जब हुई थी, हमने बहुत क्लियरली कहा था कि हमारा ग्रोथ, जो रेवेन्यू ग्रोथ की बात करते हैं, वो हम 2027-28 तक 1000 करोड़ पहुंचा देंगे। ये हमारा एक बहुत इंपॉर्टेंट माइलस्टोन है। इसके साथ हम और हिस्टोरिकली भी हमारा 38% केगर रहा है रेवेन्यू ग्रोथ का, तो हमें बहुत ही कॉन्फिडेंस है। उसी में ClarityX भी जुड़ गया, उसके चलते भी एक रेवेन्यू ग्रोथ का पोटेंशियल मिल गया है। और जहां तक हमारे इबिटा की बात है जो आप पूछना चाह रही हैं, देखिए उसमें भी हमारा 40% प्लस रहा है। तो हम जब ग्रोथ करते हैं तो हम प्रॉफिट का भी बहुत ख्याल रखते हैं कि ग्रोथ के साथ साथ प्रॉफिटेबिलिटी भी रहे, क्योंकि ये हमारे डीएनए में है। हमने बिजनेस जब शुरू किया, शुरू से ही इस चीज पर ख्याल रखा है।
फेयर इनफ सर, लेकिन कौन सा बिजनेस ड्राइव करेगा? स्पेशली आईओटी लेड ग्रोथ कितनी आएगी, मैप बिजनेस वाली ग्रोथ कितनी रहेगी, अगर उसका हमें ब्रेकडाउन दे सके।
सी, अगर मैप साइड का अभी तक हिस्टोरिकली FY24 तक देखें तो हमारा इबिटा उसमें तो 55% के करीब है। आईओटी जो है वो लास्ट 2 साल में जब से हमने इसको ग्रो कराना शुरू कर दिया, तब से आज आईओटी ग्रोथ लास्ट 2 इयर्स में इबिटा 18% के करीब पहुंच गया है लास्ट क्वार्टर में। Now IoT business को कितना ग्रो कराएं हम, उसमें इनिशियल इन्वेस्टमेंट होता है हार्डवेयर का, लेकिन उसका फायदा बहुत होता है जब उसका हमारा सब्सक्रिप्शन और SaaS revenue आने लगता है।
जी।
तो ऑलरेडी हम 2 साल में देख लिए कि SaaS revenue हमें अच्छे से इस स्थिति पर पहुंचा दिया है। फ्यूचर में भी हम जब आईओटी बिजनेस का जो ग्रोथ अपॉर्चुनिटीज बहुत है, बहुत सचमुच बहुत है, हम उसको कैलिब्रेट करेंगे जिससे कि ग्रोथ भी उसका एंजॉय करें और प्रॉफिटेबिलिटी को भी एक ओवरऑल मैपलेट में अगर 55% है और अगर आईओटी में 18 भी था लास्ट क्वार्टर, 12 था, सॉरी 18 नहीं 12 था। तो हम इस दोनों के को अगर कैलिब्रेट कर दें, जिससे कि हम अगर 40% लास्ट 3 साल से रखे हैं तो हम उसके आसपास ही रहें।
जी, ओके सर, मोबिलिटी बिजनेस में लेकिन किस तरह की अपॉर्चुनिटीज आ रही है, अगर उसका एक अंदाजा दे सके, क्योंकि आपने Hyundai किया के साथ एक करार किया था and if I remember correctly आपने कहा था कि इस साल के सेकेंड क्वार्टर ऑनवर्ड्स वो बिजनेस रिफ्लेक्ट होना शुरू होगा। Is work going as per that timeline?
बिल्कुल, हम बहुत ट्रांसपेरेंसी रखते हैं अपने इन्वेस्टर्स के साथ। हमने पहले ही डिक्लेयर कर दिया था कि सेकेंड क्वार्टर इस फाइनेंशियल ईयर का जो जुलाई 1 से स्टार्ट होगा, हमारा रेवेन्यू Hyundai किया के सारी गाड़ियों में जब आने लगेगा एन केस सोल्यूशन, जिसमें नेविगेशन भी है, कनेक्टेड सर्विसेज भी है, उसका हमें फायदा दिखना शुरू हो जाएगा।
ओके, इस तरह के कोई और ऑर्डर विन्स आपके खेमे में आ रहे हैं क्या? और टोटल ऑर्डर बुक फिर आपकी at the end of Q1 कहाँ पर रहेगी?
देखिए, हम ऑर्डर बुक तो 1300 समथिंग 1400 के बीच में हमारा ओपन ऑर्डर बुक रहा है, जिस पर हम काम कर रहे हैं। और हम इस ऑर्डर बुकिंग जो होती है ड्यूरिंग the year, हम साल के अंत में ही एक साथ बताते हैं, क्वार्टर बाई क्वार्टर डिस्क्लोज नहीं कर पाते हैं। लेकिन कोई अगर बड़ा स्पेसिफिक ऑर्डर जैसे किया का, Hyundai का आ गया, उस तरह का कोई होगा तो जरूर ड्यूरिंग the year हम डिस्क्लोज कर देंगे।
ओके, आपके मैं सब्सक्रिप्शन रेवेन्यू पर एक आउटलुक चाहूंगी, क्योंकि एक चीज मैंने नोटिस की कि FY23 में ये सब 30% था, FY24 में 40% के बियॉन्ड गया है। तो FY25 का नंबर क्या कोई बॉल पार्क टारगेट है आप लोगों का?
आप एक तरफ से देख लीजिए IoT business का, जितना ही हमारा IoT business grow करेगा, सब्सक्रिप्शन उसी हिसाब से परसेंटेज बढ़ता जाएगा। और प्लस ये जो कनेक्टेड सर्विसेज का भी जो सब्सक्रिप्शन आएगा वो भी एक ऐड करेगा। तो अगर आप आउटलुक कह रही हैं तो बेहतर ही होगा पहले से। ये that's the best way I can give my guidance.
And finally Rakesh ji, ये जो मैपल्स अब का कुछ अंदाजा आपके पास है कि कितना डेली एक्टिव यूजर है इस पर्टिकुलर प्लेटफॉर्म पर?
देखिए, लास्ट 6 मंथ्स में इसकी कहानी हुई है जब हम इस पर बहुत बहुत जोर शोर से फोकस कर गए। तो 6 महीने में आज की तारीख में जहां तक मेरे पास इंफॉर्मेशन है कि 22 मिलियन, जो कि 2.2 करोड़ आप कह सकते हैं, इसके डाउनलोड होके यूजर्स आ गए हैं। और ये हर महीने और रादर एवरी डे ये नंबर बढ़ता ही जा रहा है। आपको हंसते हुए एक चीज बताऊं, मेरे पास एक कॉल आया इंडस्ट्री से और उनके फादर जो हम 78 इयर्स ओल्ड है, अपने बेटे को कहा जो 50-55 के होंगे, कि तू गूगल यूज करता है, मैपल्स को यूज कर और देख कितना फायदा है।
जी।
तो मुझे बड़ी खुशी हुई, मैंने उनको कहा कि आप ट्विटर पे डाल दो।
<laughs> जरूर राकेश जी, I am hoping कि बहुत सारे लोग आपका मैपल्स का एप्लीकेशन यूज करें। जब इंटीग्रेटेड गाड़ी में आता है तो उसका इस्तेमाल हमने किया हुआ है, लेकिन ऑफ कोर्स गूगल मैप्स को एक बड़ी टक्कर देने की पूरी पूरी यहाँ पर काबिलियत इस प्रोडक्ट की है और दे भी रहा है। Good luck to you sir for FY25।
Thank you so much, बहुत बहुत धन्यवाद।
स्टॉक पिछले हफ्ते फोकस में।